साल 2023 वैश्विक अर्थव्यवस्था के लिए 2022 के मुकाबले ज्यादा चुनौतीपूर्ण रह सकता है। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी IMF ने यह चेतावनी दी है। IMF चीफ ने कहा है कि अमेरिका, यूरोप और चीन की अर्थव्यवस्थाएँ सुस्ती की वजह से 2023 के दौरान दुनिया की एक तिहाई अर्थव्यवस्था में मंदी में फंस सकती है। IMF चीफ ने कहा है कि दुनिया में जिन देशों को मंदी का सामना करना पड़ेगा, नहीं करना पड़ेगा, उनके सामने आर्थिक धीमेपन की चुनौती बनी रहेगी। इस बीच चीन से यह खबर है कि चीन में कोरोना के संक्रमण में बढ़ोतरी तेजी से हुई है। वहां पर मैन्युफैक्चरिंग का खराब आंकड़ा आया है। एक निजी सर्वे में यह कहा गया कि दिसंबर के दौरान चीन में मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई घटकर उनचास पर आ गई है, जो नवंबर में उनचास पॉइंट चार पर थी। चीन को दुनिया भर में मैन्युफैक्चरिंग हब माना जाता है। चीन की फैक्ट्री में जो सामान बनता है वो पूरी दुनिया में एक्सपोर्ट होता है और चीन में दिक्कत यानी कि पूरी दुनिया की सप्लाई चेन, आपूर्ति श्रृंखला पर दिक्कत होना है। सर, नए साल की शुरुआत में एक तरफ चीन का आंकड़ा है, दूसरी तरफ जापान की दिक्कतें हैं, तीसरी तरफ IMF ये कह रहा है कि एक तिहाई दुनिया पर मंदी का साया है। कैसा परिदृश्य दिख रहा है आपको अंतर्राष्ट्रीय अर्थव्यवस्थाओं का, Global Economy का?
IMF के साथ शुभम, दुनिया के 23 बड़े बैंकों ने भी अपने आकलन जारी किए हैं साल के कैलेंडर ईयर की शुरुआत में कि दुनिया की अर्थव्यवस्थाओं की क्या स्थिति होने वाली है। दो तरीके की के आकलन हमारे सामने है। पहली चीज़ तो सबसे पहली और बड़ी बहस इस बात पर है कि अमेरिका की अर्थव्यवस्था 2023 में रिसेशन में जाएगी या 2024 में। तेईस में से तेईस बड़े बैंकों में से बार्कलेस, सिटी, क्रेडिट स्विस, बाकी बैंकों का मानना है, कुछ का मानना है कि 2023 के अंत तक अमेरिकी अर्थव्यवस्था मंदी में चली जाएगी, एक शॉर्ट रिसेशन में। कुछ का मानना है कि अमेरिकी अर्थव्यवस्था इस साल होल्ड करेगी, डिमांड अगले साल 2024 में जाकर इसमें मंदी का असर दिखाई देगा, जब फेडरल रिजर्व का अपना पूरा साइकिल खत्म हो जाएगा और फेडरल रिजर्व ब्याज दरों में बढ़ोतरी की प्रक्रिया खत्म कर देगा, उसके बाद बढ़ोतरी दिखाई देगी। एक तो ये पहलू। दूसरा पहलू ये है कि IMF की जो रिपोर्ट बता रही है और बाकी जो रिपोर्ट आ रही है उस हिसाब से दुनिया अब तीन हिस्सों में बंटने वाली है और वो तीन हिस्से अलग-अलग तौर पर दुनिया के बाजार के लिए, अर्थव्यवस्थाओं के लिए, निवेशकों के लिए अलग-अलग तरह से असर करेंगे। पहला हिस्सा उन अर्थव्यवस्थाओं का है जहां आपको क्लियर कट रिसेशन दिखाई देगी, कॉन्ट्रैक्शन दिखाई देगा अर्थव्यवस्थाओं में। यूरोप उस व्यवस्था में खिसक चुका है, यूरोप की कुछ बड़ी अर्थव्यवस्थाएं मंदी में जा चुकी हैं, अमेरिका इस साल मंदी में जाने वाला है। दूसरा वो हिस्सा होगा जहां हमें ग्रोथ रिसेशन दिखाई देगी, ये शब्द इस बार आएगा बार बार, जहां ग्रोथ तो होगी पर रिसेशन वाली ग्रोथ होगी, इसमें चाइना है, जहां कंट्रैक्शन तो नहीं होगा पर आर्थिक विकास दर में तेज गिरावट होगी। जैसा कि अभी आपको शुभम ने बताया कि अमेरिका में, चाइना में जो औद्योगिक उत्पादन के और व्यापार के आंकड़े आ रहे हैं वो बता रहे हैं कि तेज गिरावट है, पाँच परसेंट की उम्मीद थी, अब तो घटकर तीन साढ़े तीन परसेंट के आसपास की आर्थिक विकास दर आ गई। और तीसरा हिस्सा होगा स्टेगफ्लेशन से प्रभावित अर्थव्यवस्थाओं का, जहां पर इन्फ्लेशन भी होगी और स्टेगनेशन भी होगा। भारत उन अर्थव्यवस्थाओं का हिस्सा होगा जहां पर अर्थव्यवस्था में विकास दर थमेगी और महंगाई की दर ऊंची रहेगी। इन तीन हिस्सों में बटी दुनिया ग्लोबल ट्रेड को, को प्रभावित करेगी। IMF की भी का भी इसी तरफ इशारा है और यही इशारा बाकी, आ, बाकी बैंकर्स का भी है। तो इसलिए 2023 को 2024 की तुलना में ज़्यादा चुनौतीपूर्ण माना जा रहा है। ये बात वर्ल्ड बैंक और दुनिया की एजेंसियां कह रही हैं।